प्रदेश के सबसे हाइटेक आर्टीयो कार्यले में दे रात की गई तंत्र क्रिया जगा जगा लाल कपड़े में लटकाए गए नार्यत अधिकारियों ने किया इस बात से इनकारों सूत्रों के हवालों से पता चला है कि दिन भर होती रहती है भूतों को भगाने की बात शहर का आर्टीयो कार्यले कहने को तो प्रदेश का सबसे हाइटेक और अत्याधुनी का आर्टीयो है लेकिन बीती रात यहां अंधविश्वास सारी हाइटेक व्यवस्थाओं पर भारी परता नजर आया इसका पता गुरुवास सुब ऑफिस खुलने पर चला ऑफिस खुलने पर जब लोग यहां पहुचे तो कार्यले के चारों और कई हिस्सों में लाल कपड़े में बंधे नारियल दिवारों पर लटक रहे थे दफ्तर के ही कुछ लोगों ने बताया कि बुधवार रात यहा यहां नारियल बांधे गए हैं हाला कि अधिकारी किसी भी पूजा की बात से इंकार कर रहे हैं गुरुवास सुबह 10 बजे जब ऑफिस खुला तो यहां कई हिस्सों की दिवारों पर लाल कपड़े में नारियल लटक रहे थे यह नारियल कार्यले में आर्टियो के कैबिन क के बाहर तक बंधी थे लर्निंग लाइसेंस शाखा के पास स्मार्ट चिप सेक्शन के बाहर आर्टियो के कैबिन के बाहर और मीटिंग हॉल के पास भी ऐसे ही कपड़े में बंधे नारियल लटक रहे थे सूतरों ने बताया कि रोजाना आर्टियो आफिस शाम साड़े मगरी बंधवाए और चले गए आर्टियो कार्यारे लंबे समय से विवादों से घिरा हुआ है इसका कारण यहां लगाता है सामने आ रहे घोटाले और गडबडिया हैं इनमें डीपीएस बस हादसे के बाद सामने आए घडबडियां फरजी टेक्स रसीदों का घोटाला भईयो महराज की कार के फरजी ट्रांसफर का मामला फरजी मार्कशीट का मामला जैसे कई मामले शामिल है कुछ कर्मचारियों का दावा है कि इसे देखते हुए अधिकारियों के कहने पर ही शान्ती के लिए पूजा करवाते हुए नारियल बांधे गए हैं इस संबंध में आर्टियो जितेंद रगुवंशी ने बताया कि उन्हें किसी पूजा की जानकाली नहीं है और ये नारियल किसने बांधे इसका भी पता नहीं है हलाकि उन्होंने बताया कि ये नारियल नए आर्टियो कारेले में प्रवेश के समय हुई पूजा के हैं जो कुछ समय पहले सफाई में मिले थे शायद उन्ही नारियलों को किसी ने बांधा होगा